नमस्कार दूस्तो अभी अभी दू मिनट पहले की सबसे बड़ी और बेहत भुरी ख़बर सफ़कता रही है उत्तर प्रदेश के उन्नाव में रैवार साम पंखे के पास खेलते समय करंड लगने से चार भाई बहनों की जान चले गई है जानकारी के अनुसार चारो सगे भाई बहन थे अचानक हुई इस दर्दना घटना से परिवार सहीद आसपास के लोग गहरे सदमे में ही छेतर अधिकारी आसुतोस कुमार ने बताए कि बारा सगवर थाना छेतर के एक गाउन निवासी वीरेंदर कुमार सरोज के घर में करंट लगने सी चार बच्चों की जान चली गई है मौके पर पहुंची पुरिस ने सवों को पोस्ट माडम के लिए भीज दिया है आगे की कार्योई की जा रही है मिर्टक बच्चों की पैचान मयंक जिसकी उम्र 9 साल है हिमानसी उम्र जिसकी 2 साल है इसके अलावा दुस्तों मानसी और हिमानक जिनकी उमर 6 और 4 साल के रूप में है उन्होंने आगे कहा कि बच्चे एक फर्राटा पंके के पास खेल रहे थे जो चालू था सरकर अधिकारी कुमार ने बताए कि प्रारमिक जांच में मौत का कारण बिजली का छटका लगना बता जा रहा है उन्होंने बताए कि पुलिस ने सब को पोस्ट मौडम के लिए भेज दिया है और गहरी जांच की जा रही है इस वक्त की सबसे भड़ी और बेहद दुखद ख़वार सामने आ रही है उत्तर प्रदेश के उन्नाव से जहां फर्राटा पंक्खा में करंट उतरने से चार भाई बहनों की मौत हो गई है और ये सबी दुस्तों सागे भाई बहन थे परिवार में कोहरा मचा हुआ है पूरे गाउं में मातम पखर गया है अब तक की सबसे बड़ी और बेहद दुखद ख़वर सामने आ रही है आप सभी दूस्तों से विंती है कॉमेंट बॉक्स में आम सांतियों मजरूर लिखें